इंस्टेंट होममेड गोल्डन ब्लीच जो पार्लर के ब्लीच से कई गुना ज़्यादा निखार देता है ओनली 15 मिनट्स में। मैं हमेशा इसे यूज़ करती हूँ। इसे किस प्रकार से बनाया जाता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमें एक मिक्सी जार लेना है और उसमें हमें एक मीडियम साइज़ का आलू कट करके इसमें ऐड कर देंगे। सेकेंड इंग्रेडिएंट लेना है आधा लेमन, उसे भी हमें फाइन टुकड़ों में कट करके इसमें ऐड करेंगे। थर्ड इंग्रेडिएंट लेना है टोमेटो। टोमेटो हमें मीडियम साइज़ का लेना है, उसके भी फाइन टुकड़े करके इसमें ऐड कर देंगे। तीनों चीज़ों की हमें पेस्ट बना लेनी है। हम जब इसकी पेस्ट बनाते हैं तो छलनी की मदद से इसे छान लेना है, तो हमें इस अच्छी क्वांटिटी में इसका रस मिल जाता है। ये जो रस है इसमें से थोड़ा सा रस हमें साइड में निकाल लेना है। इसका यूज़ हमें किस प्रकार से करना है वो हम बाद में देखेंगे। हम अब ब्लीच किस प्रकार से बनाते हैं वो प्रोसेस कंप्लीट कर लेते हैं। ब्लीच बनाने के लिए हमें एक कटोरी लेनी है, उसमें दो पिंच हल्दी मिला देंगे, दो स्पून हमें चने का आटा इसमें ऐड करना है, थर्ड इंग्रेडिएंट दो स्पून चावल का आटा। तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसमें हमने जो रस बनाया है, जैसे हमने आलू, लेमन और टोमेटो का जो रस अलग से निकाला था वो हम इसमें ऐड करेंगे और इसकी हमें अच्छे से पेस्ट बना लेनी है। ये हमारा ब्लीच बिल्कुल बनके तैयार है। अब इसे अप्लाई करने की जो प्रोसेस है थोड़ी सी अलग है, इसे लगाने का तरीका, इसे निकालने का तरीका भी काफ़ी अलग है, तो लास्ट तक आपको इसे ज़रूर फॉलो करना है। ब्लीच अप्लाई करने के लिए सबसे पहले चेहरे को वॉश कर लेना है, क्लीन कर लेना है। नेक्स्ट प्रोसेस में हमने जो रस अलग से निकाला था आलू, लेमन और टोमेटो वाला, वो रस हमें कॉटन बॉल की मदद से पूरे चेहरे पर लगा लेना है। हमने जो ये चेहरे पर रस अप्लाई किया है ये हमारे स्किन को प्रिपेयर करता है ब्लीच को अप्लाई करने के लिए। इन तीनों चीज़ों में वाइटनिंग प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है जो हमारे स्किन को गोरा बनाने में हेल्प करती है। अब हमारी स्किन ब्लीच को अप्लाई करने के लिए बिल्कुल तैयार है। हमने जो गोल्डन ब्लीच बनाया है वो आप ब्रश की मदद से या फिर हाथों से भी पूरे चेहरे पर लगा लेना है, अप्लाई कर लेना है। 20 मिनट्स तक वेट करना है, जब तक ये सूख जाता है तब तक आपको इसे फेस पर रखना है। ये जब भी फेस पर होता है तो ये अपना वर्क करता है, आपकी स्किन को ये वाइट बनाएगा, ब्राइट बनाएगा। आपकी स्किन जब भी आप इसे निकालते हैं तो काफ़ी अच्छी स्मूथ और सॉफ्ट हो जाती है। बिल्कुल 20 मिनट्स में इसके रिजल्ट नज़र आएंगे। इसमें हमने जो भी इंग्रेडिएंट यूज़ किए हैं बिल्कुल सेफ़ है, नेचुरल है। आप वीक में दो से तीन टाइम भी इसे अप्लाई कर सकते हैं, अमेजिंग रिजल्ट मिलेंगे। 20 मिनट्स में ये पूरी तरह से ड्राई हो जाता है। उसके बाद हमें इसे निकालने की एक अलग से प्रोसेस करनी है। एक बाउल में रॉ मिल्क यानी कच्चा दूध लेंगे और कॉटन बॉल की मदद से पूरे चेहरे पर रॉ मिल्क लगा लेना है और हल्के हल्के इसे मसाज करते हुए रिमूव करना है। फिर बाद में नॉर्मल पानी से चेहरे को वॉश कर लेना है। इसे रिमूव करने के बाद इंस्टेंट ग्लो आपको नज़र आएगा। आपके चेहरे पर अगर पिगमेंटेशन के दाग है तो इसमें हमने जो भी इंग्रेडिएंट यूज़ किए हैं वो दाग को रिमूव करने में बेस्ट रिजल्ट देता है। इसलिए वीक में दो से तीन टाइम आप इसे यूज़ करेंगे तो जल्द से जल्द पिगमेंटेशन के पिंपल्स के बाद के दाग मिटाने में इसके बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे। ब्लीच को रिमूव करने के बाद थोड़ा सा कोकोनट ऑयल या फिर आप रेगुलर का जो भी मॉइस्चराइज़र अप्लाई करते हैं वो चेहरे पर लगा लेना है और हल्के हाथों से दो मिनट के लिए मसाज देना है। आपको कोई भी शादी पार्टी फंक्शन अटेंड करनी है तो पहले दिन आप इसे अप्लाई कर लेते हैं तो अमेजिंग रिजल्ट मिलेंगे, काफ़ी निखार आएगा। आप जब भी इसे यूज़ करते हैं तो मुझे ज़रूर बताना है। स्वस्थ रहे, मस्त रहे, हेल्दी रहे। Thank you so much.